नमस्कार मेरे किसान भाइयों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर। किसान भाइयों, सभी मेरे किसान भाइयों के पौधे ganne में कटाई लगी हुई है। कुछ मेरे किसान भाइयों ने पौधा गन्ना काट दिया है और कुछ मेरे किसान भाई लगातार पौधे ganne में कटिंग कर रहे हैं। किसान साथियों, पौधे ganne की कटिंग करते ही सबसे पहला काम पेडी ganne के लिए हमें क्या करना है जिससे हम जीरो दो सौ अड़तीस ganne की अपनी पेडी को बचा सकें, क्योंकि हम देख रहे हैं पिछले वर्ष भी बहुत ज़्यादा नुकसान हमें पेडी ganne में उठाना पड़ा और इस वर्ष तो बहुत ही ज़्यादा पेडी ganne में बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना हमें करना पड़ा। किसान भाइयों, जिस भी पेडी ganne के खेत में एक बार रोग घुस गया उसको निकालना बहुत ही बहुत मुश्किल रहा इस साल। किसान साथियों, शुरू में ही आ, पेडी ganne में सुंडी का इतना ज़बरदस्त प्रकोप रहा कि किसान बहुत परेशान रहे, सभी दवाइयां इस पे फेल होती चली गई। लेकिन अगर रोग आने से पहले हम अच्छी दवाइयों का इस्तेमाल करें तो निश्चित रूप से हम जीरो दो सौ अड़तीस की पेडी को बचा सकते हैं। किसान भाइयों, पिछले वर्ष भी आपने देखा होगा कुछ किसान भाइयों की तो पेडी बहुत अच्छी खड़ी है और किस, कुछ किसान भाइयों को बहुत ही ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा।
ले रखे ऊपर पे।
इसका कारण यही है कि समय पे अगर आप स्प्रे लगाएंगे दवाइयों की तो निश्चित रूप से लाभ मिलेगा, नहीं तो अगर एक बार रोग घुस गया तो बहुत ही ज़्यादा परेशानी देखने को मिलती है।
मेरी तो कोई प्रॉब्लम नहीं मेरी तो कोई प्रॉब्लम
किसान साथियों, ये सच है कि जीरो दो सौ अड़तीस ganne में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आ चुकी है, इसीलिए थोड़ा-थोड़ा गन्ना बीज लेके आप आगे के लिए बीज की तैयारी करें, इसको बदलने की कोशिश करें और इस बार आ, नुकसान से बचने के लिए समय पे दवाइयों का इस्तेमाल करें। किसान भाइयों, पौधा गन्ना कटते ही आपको पहले पानी पर ही एक अच्छी दवाई का इस्तेमाल करना और वो है कोराजन।
यहाँ पे
कोराजन क्योंकि 1800 से 2000 रुपए की केवल डेढ़ सौ एम एल मिलती है।
ये रही।
पिछले वर्ष भी ये क्लैंट्रानिलिप्रोल साल्ट मैंने बहुत सारे किसान भाइयों को दिया जिनको बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट मिले। किसी भी दवाई के साथ अगर 100 एम एल इसको आप लेंगे तो किसान साथियों आपको बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट स्प्रे के माध्यम से भी मिलेंगे। लेकिन पहले पानी पर ही इस साल्ट को आपको या तो खाद में मिला के डाल देना है या किसान भाइयों आप इसको पानी में भी चला सकते हैं। पानी के साथ पांच बीघे खेत में अगर आप डेढ़ सौ एम एल इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि पेडी ganne की जड़ सारे खेत में अच्छी तरीके से फैल जाती है, उस हिसाब से भी आपको ये बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट निकाल के देगी। किसान साथियों, क्लैंट्रानिलिप्रोल साल्ट के बारे में मैं थोड़ा सा फिर बताना चाहूंगा। ये वही साल्ट है जो कोरोजन के अंदर आता है, फर्टेरा के, वर्टिगो के, एम्प्लीगो के, जो भी अच्छी दवाई आपको बाजार में मिलेगी सभी के अंदर ये साल्ट आता है। किसान साथियों, ये साल्ट इस तरीके से काम करता है पौधे में कि पौधा भी बहुत अच्छे तरीके से एक्टिवेट हो जाता है। अगर ये दवाई हम रोग आने से पहले अपने पेडी ganne में इस्तेमाल करेंगे तो सुंडी लगने का बिल्कुल भी खतरा नहीं रहता। किसान साथियों, फिर उसके बाद जैसे ही आपका पौधा या पेडी गन्ना स्प्रे खाने के लायक हो जाता है, यानी कि कम से कम एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो फुट का हो जाता है किसान भाइयों, तो हम उस पे हल्के कीटनाशक के साथ इस दवाई का अगर इस्तेमाल समय समय पे करते रहें तो हमें बहुत ही अच्छे लाभ मिलेंगे। पिछले वर्ष भी बहुत ही ज़बरदस्त लाभ इस दवाई के देखने को मिले।
हल्की दवाइयों में आप थायोमेथोक्सम ले सकते हैं, थर्टी एफ़ एस, उसके साथ इसको मिला लो। किसान भाइयों, ये वॉल्यूम फ्लेक्सी बन जाती है। अगर आप लैम्डा के साथ इसको मिलाएँगे तो ये एम्पलीगो बन जाएगी किसान भाइयों। यानी कि आप किसी भी एक कीटनाशक के साथ इसको 100 एम एल पाँच बीघे में स्प्रे करते रहिए किसान भाइयों, बहुत ही सुंदर, बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट आपको पेडी ganne में देखने को मिलेंगे। या अगर आप बाद में भी ना डालना चाहें, लेकिन अभी पहले पानी पे इसको जरूर डाल दीजिए किसान भाइयों। केवल केवल पांच बीघे में आपको केवल छह सौ रुपये का खर्च होगा, क्योंकि ये दवाई चार हजार रुपये में एक लीटर मिलती है, जहां कोरोजन हमें अट्ठारह सौ दो हजार में केवल डेढ़ सौ एम एल मिलती है। इसीलिए आप इसको एक बार जरूर डाल लें। किसान भाइयों, जिसको भी ये दवाई मंगवानी है वो वीडियो पे दिए गए नंबर पे केवल व्हाट्सएप करें, कॉल नहीं करनी, केवल व्हाट्सएप करना है। जिसको भी ये चाहिए मैं खुद उनको संपर्क करूंगा, जिसको भी चाहिए कोरियर के माध्यम से उसको भिजवा दी जाएगी। किसान भाइयों, क्लैंट्रानिलिप्रोल साल्ट इस तरीके से काम करता है कि अगर आप इसका रोग आने से पहले आ, स्प्रे करते हैं तो ही आपको बहुत बेहतर, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। आ, पिछले वर्ष भी बहुत सारे मेरे किसान भाइयों ने आ, ये शिकायत करी कि भाई मैं तो मील से कोराजन लेके आया था, मुझे रिजल्ट नहीं मिले। किसान साथियों, ये समझने की आवश्यकता है कि अब इस पौधे में, इस जीरो दो सौ अड़तीस ganne में इम्यूनिटी बिल्कुल नहीं बची है। जरा सा भी मौसम में फेरबदल लगता है तो किसान भाइयों इसमें तुरंत रोग लगता है। कई सारी पीढ़ियां आती हैं सुंडी की इसमें। इसीलिए आपको ये नहीं समझना कि भाई मैंने तो कोरोजन डाल दिया अब मैं ढाई महीने तक कुछ नहीं डालूंगा। आपको समय समय पे स्प्रे लगानी पड़ेगी। इसीलिए महंगी कोरोजन इस्तेमाल ना करके ये कोरोजन वाला जो साल्ट आता है आप इसका इस्तेमाल करिए, बहुत बेहतरीन आपको रिजल्ट मिलेंगे। सस्ते में ही आपका आ, पेडी गन्ना रोग से बच जाएगा। उसके बाद आप, जैसे कि मैंने वीडियो में पहले भी बताया कि 20 से 30 दिन के बीच में एक हल्के कीटनाशक के साथ इस दवाई का इस्तेमाल करते रहिए। समय समय पे रोग आए बिना इस्तेमाल करिए किसान भाइयों, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। धन्यवाद।